शेखीबाज मक्खी, पाठ दो, कक्षा तीन, हिंदी। एक था जंगल, उस जंगल में एक शेर भोजन करके आराम कर रहा था। एक था जंगल, उस जंगल में एक शेर भोजन करके आराम कर रहा था। इतने में एक मक्खी उड़ती उड़ती वहाँ आ पहुँची। शेर ने दो तीन दिनों से स्नान नहीं किया था, इसीलिए मक्खी शेर के कान के एकदम पास भिन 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 करने लगी। शेर को बहुत मुश्किल से नींद आई थी। उसने पंजा उठाया, मक्खी उड़ गई, लेकिन फिर से शेर के कान के पास भिन भिन शुरू हो गई। अब शेर को गुस्सा आया, वह दहाड़ा, अरे मक्खी दूर हट, वरना तुझे अभी जान से मार डालूँगा। मक्खी ने धीरे से कहा, छी छी, जंगल के राजा के मुँह से ऐसी भाषा कहीं शोभा देती है? तो बच्चों, यहाँ पर बताया गया है कि एक बार एक जंगल में एक शेर भोजन करके आराम कर रहा था। इतने में वहाँ पर एक मक्खी उड़ते उड़ते आई, क्योंकि शेर ने दो तीन दिनों से स्नान नहीं किया था और मक्खी हमेशा गंदी चीज़ों पर बैठती है, बदबूदार चीज़ों पर बैठती है और जब हम स्नान नहीं करते हैं तो हमारे शरीर से बदबू आने लगती है, दुर्गंध आने लगती है। और शेर ने भी कुछ दिनों से स्नान नहीं किया था, इसीलिए शेर के कान के पास जाकर मक्खी भिन भिन करने लगती है। एक तो शेर को बड़ी मुश्किल से नींद आई थी, ऊपर से मक्खी भिन भिन करके उसकी नींद को खराब कर रही थी। शेर ने पंजा उठाया, मक्खी उड़ गई। फिर शेर ने सोने की कोशिश की, मक्खी फिर से उसके कान के पास आ गई। इस बार शेर दहाड़ा और कहा कि मक्खी दूर हट जा, वरना तुझे जान से मार दूँगा। तो मक्खी क्या कहती है, छी छी, जंगल के राजा के मुँह से ऐसी भाषा कहीं शोभा देती है। शेर का गुस्सा बढ़ गया। उसने कहा, एक तो मुझे सोने नहीं देती, ऊपर से मेरे सामने जवाब देती हो, चुप हो जा वरना अभी मक अभी मार दूँगा। मक्खी बोली, वरना क्या कर लोगे, मैं क्या तुमसे डर जाऊँगी, मैं तो तुमसे भी लड़ सकती हूँ, हिम्मत हो तो आ जाओ। ये किसने कहा? मक्खी ने कहा। मक्खी ने शेर से कहा, वरना क्या कर लोगे, मैं क्या डर जाऊँगी तुमसे, अगर हिम्मत है तो आ जाओ, देखते हैं कौन जीतता है कौन हारता है। यहाँ पर तस्वीर में दिखाया गया है कि शेर कैसे अपने ही पंजों से खुद को घायल कर लेता है मक्खी के कारण।
शेर आग बबूला हो उठा। उसने कान के पास पंजा मारा, मक्खी तो उड़ गई, पर कान जरा छिल गया। मक्खी उड़कर शेर की नाक पर जा बैठी। तो उसने मक्खी को फिर पंजा मारा, मक्खी फिर उड़ गई। अब की बार शेर की नाक छिल गई। मक्खी कभी शेर के माथे पर बैठती, कभी गाल पर तो कभी गर्दन पर। शेर पंजा मारता जाता और खुद को घायल करता जाता। तो शेर एक तरह से अपने आप को ही मार रहा था मक्खी के कारण। शेर अपने आप को घायल कर रहा था मक्खी की वजह से। मक्खी तो फट से उड़ जाती थी, परंतु शेर के पंजे शेर को ही लग जाते थे। अंत में शेर ऊब गया, थक गया। वह बोला, मक्खी बहन, अब मुझे छोड़ो, मैं हारा और तुम जीती, बस करो अब। मक्खी घमंड में चूर होकर उड़ती उड़ती आगे बढ़ी। अब मक्खी के अंदर घमंड आ गया, क्योंकि अब मक्खी के सामने हार किसने स्वीकार की? शेर ने। शेर ने मान लिया कि मक्खी मैं हार गया, तुम जीत गई, अब मुझे छोड़ दो, मुझे सोने दो, अब तुम चली जाओ। तो मक्खी में घमंड आ गया। मक्खी घमंड में चूर होकर उड़ती उड़ती आगे बढ़ी। सामने एक हाथी मिला। मक्खी ने कहा, अरे हाथी, मुझे प्रणाम कर। मैंने जंगल के राजा शेर को हराया है, इसीलिए जंगल में अब मेरा राज चलेगा। हाथी ने सोचा, इस पगली मक्खी से बहस करने में समय कौन बर्बाद करे। हाथी ने सूंड ऊपर उठाकर मक्खी को प्रणाम किया और आगे बढ़ गया। सामने से आ रही लोमड़ी ने यह सब देखा। लोमड़ी मंद मंद मुस्कुराने लगी। आपको पता होगा, लोमड़ी बहुत चालाक होती है। मंद मंद का मतलब होता है धीरे धीरे। लोमड़ी धीरे धीरे मुस्कुराने लगी। इतने में मक्खी ने लोमड़ी से कहा, अरे ओ लोमड़ी, चल मुझे प्रणाम कर। मैंने जंगल के राजा शेर और विशालकाय हाथी को भी हरा दिया है, तो अब तुम भी मुझे प्रणाम करो। लोमड़ी ने उसे प्रणाम किया, फिर धीरे से बोली। कौन बोली? लोमड़ी। धन्य हो मक्खी रानी, धन्य हो। धन्य है उसका जीवन, धन्य है आपका जीवन और धन्य है आपके माता पिता। लेकिन मक्खी रानी, उधर वह मकड़ी दिखाई दे रही है ना, वह आपको गाली दे रही थी, उसकी जरा खबर लो ना। तो लोमड़ी ने मक्खी को क्या कहा कि मक्खी रानी, आप धन्य हैं, आपके माता पिता धन्य हैं, ठीक है, लेकिन उधर देखो वह जो मकड़ी है वह आपको क्या दे रही है? गाली। जरा उसकी खबर लो, बताओ उसको जरा। यह सुनकर मक्खी गुस्से से लाल हो उठी। मक्खी बोली, उस मकड़ी को तो मैं चुटकी बजाते खत्म कर दूँगी। मक्खी ने कहा, अच्छा, मकड़ी की इतनी मजाल।
मैं अब उसे चुटकी बजाते ही खत्म कर दूँगी। यह कहते हुए मक्खी मकड़ी की तरफ़ झपटी और मकड़ी के जाले में फंस गई। मक्खी जाले से छूटने की ज्यों ज्यों कोशिश करती, ज्यों ज्यों का मतलब जैसे जैसे वह कोशिश करती उस जाले से निकलने की, उस जाले से छूटने की, त्यों त्यों वैसे वैसे और भी अधिक उस जाले में फंसती गई। अंत में वह थक गई, हार गई। यह देखकर लोमड़ी मंद मंद मुस्कुराती हुई वहाँ से चलती बनी। मंद मंद का अर्थ होता है धीरे धीरे। तो इस प्रकार से लोमड़ी ने अपनी चालाकी से, अपनी बुद्धि से मक्खी को सबक सिखा दिया। यह पाठ योगेश जोशी के द्वारा लिखा गया है। यह कहानी योगेश जोशी के द्वारा लिखी गई है। आपको यह कहानी कैसी लगी? यदि आपको यह कहानी अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। यदि आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, यदि आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।